Hello my dear students, welcome to the session. बच्चे आज हम BASICS OF REAL NUMBERS के बारे में बात करेंगे और कुछ ऐसी बातों के बारे में बात करेंगे जो पूरे कोर्स वर्क में सभी बच्चों को जगह जगह काम आते रहे। आइए सेशन शुरू करते हैं। सबसे पहले आपका नंबर सिस्टम जो आप स्कूल लेवल में पढ़ के आए हैं वो नंबर्स के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए N Z Q R C, N for natural, Z for integer, Q for rational, R for real, C for complex. Natural numbers बहुत बेसिक चीज़ है, लेकिन ये आपको पता होना चाहिए। इंटीजर्स में 0 plus minus 1 plus minus 2 plus minus 3। Rational numbers में मेरे बेटा P by Q where individually P और Q इंटीजर्स हैं और जो आपका Q है that should be non zero. Real numbers में रैशनल को इररेशनल के साथ कंबाइन करके जो सेट प्रोड्यूस किया जाता है उसको रियल नंबर का सेट कहते हैं। और कॉम्प्लेक्स नंबर तो आप जानते ही हैं, ए प्लस आयोटा भी लिखा जाता है, वेयर वेयर इंडिविजुअली ए और बी जो है मेरे बेटा वो रियल नंबर्स होने चाहिए। नाउ नेक्स्ट थिंग, अब जो ज़रूरी चीज़ है, एक बार आपके सामने स्ट्रक्चर लिख दिया गया है बेटा। अब आप और हम साइज कंपेयर करेंगे। हम अच्छे लेवल की तरफ बढ़ रहे हैं, अच्छा लेवल पढ़ रहे हैं, तो आपको साइज भी पता होना चाहिए कौन किसमें कंटेंट है। मतलब, मतलब कंपेयर करना, कंपेयर करना है तो जरा देखिए, A is contain in B, यानी this is A this is B. तो बेटा ए के सारे मेंबर्स बी में हैं। अब जैसे कि पिक्चर दिख रहा है आपको, एन और जेड में कंपैरिजन हो जाएगा, जेड और क्यू में भी कंपैरिजन पॉसिबल है क्या, क्यू और आर में, आर और सी में, इन सब पे कंपैरिजन हम करने जा रहे हैं। साथ आ जाइए, कोई भी बच्चा बड़े आराम से देख के कंक्लूड कर सकता है every natural number is an integer. Fine. Next thing, every integer is rational number. How? फटाफट से देखेंगे बेटा, 5 can be written as 5 by 1, minus 5 can be written as minus 5 by 1, even 0 can be written as 0 by 1. Now देखने वाली बात ये है बच्चे कि ये तीनों के तीनों इंटीजर्स हैं। अब वो इंटीजर ना होकर के अब रैशनल बन गए, यानी every integer is rational. Fine. Next, real numbers का सेट क्या है? क्यू यूनियन क्यू कॉम्प्लीमेंट है। जब रैशनल में कुछ मिला दिया तो रैशनल से बड़ा बन गया, नहीं तो बराबर तो रह गई, तो यानी क्यू इज कंटेनर। अच्छा, ये रिलेशनशिप तो आ गया आपके पास। अब एक आखिरी चीज है, N Z Q R. One last thing, because complex number में आयोटा वाला आपका पार्ट भी आ गया है, तो शायद आप कंपैरिजन, कंपैरिजन करने में डरें या आपको लगे कंपैरिजन हो ही नहीं सकता। Let me answer to this question, comparison हो सकता है भाई, अच्छे से हो सकता है। देखिए सबसे पहले लीजिए 2, 2 can be written as 2 plus 0 iota.
नेक्स्ट लीजिए minus two, minus two can be written as minus two plus zero, zero iota, zero can be written as zero plus zero iota, okay. Three by two can be written as three by two plus zero iota. Lastly root two can be written as root two plus zero iota. देखो मेरे बेटा ध्यान से देखो, ये एक नेचुरल नंबर है, now it is a complex number. ये टू माइनस टू जीरो तीनों इंटीजर्स हो गए, now they are complex numbers. Three by two rational number है, लेकिन अब ये कॉम्प्लेक्स नंबर बन गया, और रूट टू इरेशनल नंबर है, अब ये कॉम्प्लेक्स नंबर बन गया। तो वहाँ जो भी आपके सामने सेट लिखा है एन जेड क्यू आर, ये सारे नेचुरल, इंटीजर, रैशनल, रियल, बेटा सबके सब नंबर्स तो दिख ही रहे हैं आपको, कॉम्प्लेक्स नंबर्स बनेंगे जाके। तो ये लास्ट चीज़, हाँ जी, ये पढ़ने के बाद, ये करने के बाद बेटा पूरे बहुत बेसिक चीज़ है ये, लेकिन आपको प्लीज़ पता होना चाहिए। इसका, इसका पिक्चर देखिए, बहुत बेसिक चीज़ है, लेकिन पढ़ने में ऐसा मज़ा आएगा आपको। N Z Q R C, हालाँकि मैंने टॉपिक को नाम दिया था BASICS OF REAL NUMBERS, फिर भी स्टिल हमारा नंबर सिस्टम, वो नंबर सिस्टम, वो नंबर्स जो हम बचपन से पढ़ रहे हैं, पढ़ पढ़ के बड़े हो गए हैं, उस नंबर सिस्टम में बेटा दादा जो है, जो सबका मतलब सबके ऊपर है, वो है कॉम्प्लेक्स नंबर्स। ध्यान रखिएगा, सबसे बड़ा रियल नंबर्स का सेट नहीं होता, हालाँकि रियल नंबर्स अपने आप में इतना बड़ा टॉपिक है, Realanalysis है, स्टिल कॉम्प्लेक्स एनालिसिस भी आएगा आगे। तो वही मैं कह रहा हूँ, सबसे बड़ा जो सेट होता है हमारा नंबर सिस्टम का, वो बेटा कॉम्प्लेक्स नंबर है। कोई भी चीज़ कॉम्प्लेक्स नंबर के बाहर नहीं जा सकती है। इनफैक्ट ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा ये बोलना इस वक्त पे, बट फिर भी स्टिल मैं बोल रहा हूँ। What is fundamental theorem of algebra you people? बेटा फंडामेंटल थ्योरम ऑफ अलजेब्रा कहता है कोई भी, कोई भी आप नॉन कांस्टेंट पॉलिनोमियल लिखेंगे, कोई भी आप नॉन कांस्टेंट पॉलिनोमियल लिखेंगे तो उसका जो रूट होगा, उस रूट होने की गारंटी एन में, जेड में, क्यू में, आर में नहीं है, उसके रूट होने की गारंटी सी में है। वो तो ऑब्वियस सी बात है भाई, इसके बाहर कॉम्प्लेक्स के बाहर थोड़ा ना कुछ जा सकता है, नेचुरल के बाहर जा सकता है रूट, इंटीजर के बाहर जा सकता है, रैशनल के बाहर भी जा सकता है, रियल के बाहर भी जा सकता है, लेकिन कॉम्प्लेक्स के बाहर तो नहीं जाएगा ना। So for any non-constant polynomial with with complex coefficients, there is a root inside C. बल्कि सारे रूट्स इनसाइड सी. ये, ये सब चीज़ें आगे पढ़ेंगे, घबराइए। नेक्स्ट थिंग, चलिए ये तो हो गया। अब ये बेसिक लेसन के बाद, बेसिक के बाद बेटा अब इंटरवल्स की बारी, इसको थोड़ा ठीक से पढ़िएगा। Yes, open interval, close interval, semi open, semi close, whatever whatever, वो सब कुछ आपको कराया जा रहा है, आप लोग ध्यान दो। पहले सबसे पहले मैं कितनी टाइप के इंटरवल्स होते हैं ये बताने से पहले आप सबको ये क्लियर होना चाहिए बेटा, ये जो साइन है, ये जो साइन है ये किसके लिए स्टैंड करता है और ये साइन किसके लिए स्टैंड करता है, एंड दिस फॉर व्हाट। देखो मेरे बेटा, पहले वाला जो सबसे ऊपर लिखा है ये क्लोज, क्लोज इंटरवल का साइन है मेरे बच्चे, ये ओपन का साइन है और ये लास्ट वाला भी ओपन का साइन है। जिन लोगों ने मीट्रिक स्पेस टोपोलॉजी वगैरह पढ़ा है ये बहुत यूज होता है वहाँ पे। बाकी ये इन जनरल शुरू शुरू में, अ, बिगिनर्स के लिए इस सिंबल से बचने की सलाह दी जाएगी, क्योंकि इसमें और ऑर्डर्ड पेयर मतलब आर स्क्वायर के मेंबर में थोड़ा कंफ्यूजन हो जाता है बच्चों को, तो बच लो।
एक बार आपको टॉपिक क्लियर है तो आप कोई भी चीज़ यूज़ कर सकते हैं, ठीक है जी। उसके बाद हमारे Real Numbers में, पूरे Realanalysis में एग्जैक्टली नाइन टाइप के इंटरवल्स है। सही सुना, नाइन टाइप के इंटरवल्स और वो मैं यहाँ लिख रहा हूँ, उनके साथ कुछ डिस्कस भी करेंगे। बेटा ये क्लोज इंटरवल हो सकता है, ये ओपन इंटरवल हो सकता है, एक तरफ ओपन डाल दीजिए, एक तरफ क्लोज डाल दीजिए। ये देखिए इसका लेंथ जो है बी माइनस है, लेंथ सबका फाइनाइट है। अब चलते हैं आगे, सॉरी, दोनों तरह की चीज़ें आपके लिए लिख दी गई हैं। हाँ जी, one two three four five six seven eight nine. Of course ये नाइन्थ वाला जो है बेटा ये पूरा का पूरा रियल नंबर खुद है, ठीक है। तो पूरे Realanalysis में और वैसे भी इन जनरल आप ये नौ तरह के इंटरवल ही पढ़ेंगे। अच्छा, अगर बेसिक डिफरेंस के बारे में बात की जाए, ओपन क्लोज बोलने में तो अच्छा लगता है बेटा, इन दोनों में, पहले वाले दोनों में क्या फ़र्क है? जो क्लोज इंटरवल ए बी है उसमें ओके, मैं ज़रा सा तो बता ही दूँ बेटा, अब बिल्कुल भाग भाग के करना भी क्या है, कहाँ जाना है आपको और हमको, यहीं तो रहना है, देख लीजिए, ध्यान दो बेटा आप सब लोग। मान लो क्लोज इंटरवल ए बी के बारे में बात हो रही है, क्लोज ए बी, तो ये सब कुछ आएगा, क्लोज के बारे में बात हो रही है, और ये भी आएगा, A as well as B भी आएगा, इसलिए वो क्लोज है, ठीक है, ये तो समझ में आ गया जी। अब ओपन वाले में क्या होगा बेटा, बस ए और बी को छोड़ के बात की, बच्चों वाली चीज़, लेकिन बेटा बच्चे इसमें भी गड़बड़ कर देते हैं। हाँ जी सही सुना आपने, स्टूडेंट्स इसमें भी गड़बड़ कर देते हैं, बिल्कुल बच्चों वाला बेसिक बता रहा हूँ। तो दोनों में क्या फ़र्क है, सिर्फ बाउंड्री पॉइंट्स का फ़र्क है। सर फिर इतना गैप क्यों दिया बेटा, वहाँ अगर चिपका देता तो फिर आप कंफ्यूज हो जाते हैं, आप समझ रहे हैं कि क्या है। तो ओपन क्लोज में तो फ़र्क पता लग गया, यहाँ ए इंक्लूड होगा, बी इंक्लूड नहीं होगा, इसमें ए इंक्लूड नहीं होगा, बी इंक्लूड होगा, सारी चीज़ें ठीक है। अब पहले वाले चार में और बाकियों में एक बहुत बड़ा फ़र्क है बेटा। इससे पहले कि हम जनरलाइज करें, जैसे कि आपको बताया गया था, इसका लेंथ आपके सामने बी माइनस ए है, लेकिन इसका लेंथ इनफाइनाइट है, इनफाइनाइट है, इनफाइनाइट है, इनफाइनाइट है, इनफाइनाइट है, ठीक है जी। पहली चीज़, इन सब का लेंथ फाइनाइट है और इन बाकियों का लेंथ इनफाइनाइट है। सेकेंडली, नंबर ऑफ एलिमेंट्स अगर बात करें, नंबर ऑफ एलिमेंट्स, तो बेटा इसमें भी इन चारों में भी इनफाइनाइट है और इनमें भी इनफाइनाइट है। इंटरवल हमेशा अनकाउंटेबल होता है। एक छोटी सी चीज़ मैं अभी बताऊंगा आपको, समथिंग कॉल्ड डीजेनरेट इंटरवल। सही सुना आपने, डीजेनरेट इंटरवल। वो क्या होता है मेरे बेटा, वो भी सुन लो, कि फिर बीच में आता है तो बच्चे परेशान हो जाते हैं।
Yes, let me write here मेरे बेटा, what is close interval A B? Close interval A B यानी सारे रियल नंबर्स जो ए और बी के बीच में लाई कर रहे हैं, including A and B. Okay, so those x belongs to R मेरे बेटा, where a less than equal to x less than equal to b. Fine. Open interval A B क्या लिखेंगे बेटा? दोज रियल नंबर्स जो ए और बी के बीच में है लेकिन ए और बी नहीं है। ठीक है, ये तो आपको समझ में आता है। अब एक चीज बताओ ऑल ऑफ यू, अगर आपको ये लिखना पड़ जाए क्लोज इंटरवल ए, कभी लिखा हुआ नहीं देखा, कोई बात नहीं बेटा, ये क्या बनेगा? ऐसा रियल नंबर जो a less than equal to x less than equal to b है, sorry less than equal to a है, क्योंकि ए ए है तो बेटा a less than equal to x और x less than equal to a, यानी x तो ए के बराबर है। लॉजिक में बात करेंगे कभी नहीं फंसेंगे। क्लियर हो गया? हाँ जी, यानी यहाँ से आपको नोटिस करना चाहिए every singleton, every singleton is also an interval, this is called degenerate interval. सही सुना आपने, डीजेनरेट इंटरवल, ठीक है, जिसकी बाउंड्री पॉइंट्स क्लोज इंटरवल के एंड पॉइंट सेम है, सेम है। तो ऐसे ही आप सिंगलटन टू, टू को two comma two close interval लिख सकते हैं, सिंगलटन फाइव को five comma five close interval लिख सकते हैं, दैट शुड बी क्लियर। वो भी इसी में काउंट हो गया क्योंकि मैंने यहाँ a not equal to b नहीं लिखा था। चलिए, तो क्या क्या बताया बेटा मैंने आप लोगों को? पहले वाले, यस, हाँ जी, फर्स्ट फोर में और बाकियों में क्या डिफरेंस है? पहले वाले चारों फाइनाइट लेंथ के इंटरवल है, बाद वाले इनफाइनाइट लेंथ के इंटरवल है। पहले वाले में भी इनफाइनाइटली मेनी एलिमेंट्स होंगे, दूसरे वाले में भी इनफाइनाइटली मेनी एलिमेंट्स होंगे। नंबर थ्री, नंबर थ्री जो मैंने लेंथ के बारे में बोला था, देखो बेटा ये चारों हो गए bounded intervals. Let me write certain things, कुछ तो बताना ही पड़ेगा, सब कुछ ऐसे ही बोल के चले जाएँगे तो कहाँ कहाँ काम चलेगा आपका। बेटा ये सब के सब बाउंडेड है और इन सब का लेंथ फाइनाइट है, इंटरवल फाइनाइट नहीं है, लेंथ फाइनाइट है, ध्यान रखिएगा, लेंथ फाइनाइट। हाँ जी, इधर आइए, ये सब के सब कैसे हैं मेरे बेटा? अनबाउंडेड इंटरवल्स, इनफाइनाइट लेंथ। चलिए इंटरवल में तो काफ़ी कुछ पढ़ लिया आपने, बेसिक वगैरह भी हो गया, डीजनरेट भी हो गया, जहाँ आता है वहाँ ज़रा अच्छे से कर लीजिएगा, ओपन क्लोज वगैरह सब क्लियर होना चाहिए। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, इससे ये जो फाइनाइट लेंथ और इनफाइनाइट लेंथ लिखा है, प्लीज़ गलत फहमी के शिकार मत हो जाना कि इसमें फाइनाइटली मेनी एलिमेंट्स है, बिल्कुल भी नहीं, बहुत गलत चीज़ है। कोई भी इंटरवल लिख दीजिए अगर एंड पॉइंट सेम नहीं है, जैसे यहाँ पे आपने एंड पॉइंट सेम ले लिए तो फाइनाइट हो गया। कोई भी बात जिसके एंड पॉइंट सेम नहीं है, a not equal to b, वो इंटरवल हमेशा इनफाइनाइट, इनफाइनाइट नहीं, हमेशा अनकाउंटेबल होगा, अनकाउंटेबल। जब काउंटेबल अनकाउंटेबल करेंगे तब ये भी बताएंगे आपको, कोई बात नहीं। नेक्स्ट, आई होप ये दोनों चीज़ें आपको समझ में आ गई हैं। अगला देखो बेटा, अच्छा, ये इसको इस पे आने से पहले अब इंटरवल्स में देखिए इतना कुछ बता दिया गया है आप लोगों को, तो दो तीन बातें और कर लेते हैं, इंटरवल्स में ही कर लेते हैं। आइए सुप्रीमम इन्फिमम के बारे में बात, भाई इंटरवल्स में बहुत कुछ होता है, देखो बहुत कुछ होता है। मैं जो नौ इंटरवल्स लिए थे उसमें से दो तीन उठा लेता हूँ। What is supremum of close interval A B? हाँ जी बेटा। B, what is infimum of close interval A B? That is a. ये तो क्लोज में समझ में आता है। अब जिसमें बच्चों को कंफ्यूजन होता है वो ये है, what is supremum of open interval A B and what is infimum of open interval A B. बेटा इसमें भी तो वही आएगा, यहाँ बी आएगा, यहाँ ए आएगा। आप कहेंगे कैसे सर, यहाँ तो ए और बी सेट के अंदर प्रेजेंट थे, लेकिन यहाँ तो ए और बी सेट के अंदर प्रेजेंट नहीं है, आपने फिर भी लिख दिया। बेटा लिख इसलिए दिया क्योंकि the basic difference between supremum and maximum, the basic difference between infimum and minimum यही तो है कि मैक्सिमम और मिनिमम किसी सेट का उस सेट के अंदर बैठा होता है, उस सेट के अंदर बिलोंग कर रहा होता है। But supremum and infimum of the set need not belong to the set. That's the difference, that's the difference. चलिए मैं मान गया आपको ये उतना क्लियर नहीं है, ये तो क्लियर होगा, लेकिन भाई होना तो चाहिए, क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। इसका इन्फिमम यानी one, one by two, one by three. अरे भाई डायग्राम बना लो, इतना क्यों परेशान हो रहे हैं, इतना काहे परेशान होते हैं। इंटरवल में बहुत कुछ है। देखो बेटा वन है इसमें, फिर वन बाई टू है इसमें मेरे बेटा, फिर सेट में वन बाई थ्री है, देन वन बाई फोर है, then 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 है। हाँ जी, मानिए चाहे मत मानिए, इस सेट का अगर सुप्रीमम लेते तो वन आता है। जो व्हाइट में मेंबर्स दिख रहे हैं और ये जो व्हाइट में मेंबर्स दिख रहे हैं, इन सबका इन्फिमम क्या आएगा, जीरो। जीरो तो उसमें है ही नहीं। अब मानते हैं इसका इन्फिमम जीरो है, लेकिन जीरो सेट में नहीं है। ओके, तो ध्यान रहे भाई ये चीज़ें, ठीक है जी। इंटरवल्स में थोड़ा सा और बात करते हैं मेरे बेटा। अगर ए और बी अनइक्वल एंड पॉइंट्स हैं, ए और बी, जैसे ए ए ना लेकर के आपने ए बी ऐसे लिए जिसमें ए और बी बराबर नहीं है, तो बेटा ये चीज़ तो आपको देखनी पड़ेगी आप सबको। क्या देखना है, पहले वाले जब ए और बी बराबर नहीं है, इन इंटरवल्स में भी और इन इंटरवल्स में भी, बेटा अगर ए और बी बराबर नहीं है तो ज़रा बच्चों की तरह, बच्चों की तरह एक रियल लाइन के अंदर बताइए कितने रैशनल पॉइंट्स होते हैं और कितने इरेशनल पॉइंट्स होते हैं, या फिर, या फिर जैसे छोटे बच्चे कलर्स लेके ड्राइंग करते हैं, आइए आप और हम भी करें, बच्चों की तरह बात करते हैं ना, क्या हो गया। रैशनल नंबर्स ड्रॉ करने हैं, वो तो ड्रॉ हो ही नहीं सकते हैं, कोई बात नहीं, ट्रायल बेसिस पे कर लेते हैं, नहीं हो सकता तो क्या होगा।
हाँ जी, ये आपके रैशनल नंबर्स हैं। इनके बीच में जो भी थोड़ा बहुत आपको गैप दिख रहा है that is to to be filled by irrational numbers. सही सुना, इनके बीच में जो गैप है that is to be filled by irrational numbers. थोड़ा सा डाल ही देते हैं, जो भी है बेटा, एग्जैक्टली डायग्राम तो किसी में दम नहीं बना दे, समझ गए? तो हाँ जी, how many rationals? Infinite. How many rationals? Infinite. Wait wait, असली चीज अब देखिए, असली चीज क्या है सर? असली चीज ये है मेरे बेटा कि अगर आपके पास एंड पॉइंट्स डिफरेंट होने के साथ साथ एक इंटरवल है, वो ए बी ओपन या क्लोज्ड, तो बेटा आप सबको दिख रहा है इस इंटरवल में इनफाइनाइटली मैनी रैशनल्स होंगे, इनफाइनाइटली मैनी रैशनल्स होंगे, ध्यान रखिएगा। अगर आपका इंटरवल डीजेनरेट नहीं है तो that interval should contain infinitely many rationals as well as infinitely many irrationals. ठीक है, आपने सोचा ना होगा इंटरवल्स के टॉपिक में इतनी सारी बातें भी हो सकती हैं। बेटा अभी बातें की ही का है, अभी तो ये बेसिक लेक्चर है आप लोगों के लिए। हाँ जी, आगे सुनिए, नेक्स्ट थिंग, अगला next, yes, modulus function and its applications. बेटा जितना ज़्यादा यूज़ मॉड्यूलस फंक्शन का होता है mathematics में, शायद ही और किसी चीज़ का यूज़ mathematics में होता हो जितना ज़्यादा इसका यूज़ होता है। अभी रिजल्ट्स भी आएँगे, फिर उन पे बेस कुछ क्वेश्चंस भी कराऊँगा आपको मैं। आइए देखो बेटा, ठीक है, चल जाएगा, लाइन ही तो है। हाँ जी, सबसे पहले what is modulus of a मेरे बेटा, सभी बच्चों को पता होता है, या तो ये ए होगा या माइनस ए होगा। A when a is non negative and minus a when a is negative. ये देख के कोई भी बच्चा कह सकता है तो नेगेटिव हो गया। बेटा ए जब खुद नेगेटिव है तो नेगेटिव ऑफ नेगेटिव पॉजिटिव हो गया, मॉडुलस कभी भी नेगेटिव होता ही नहीं है। अच्छा, आप देखो इसका डायग्राम, तो वो भी आपको पता ही है, ये मॉड एक्स का डायग्राम है, ये शार्प एज बनता है इसका जीरो पे। अच्छा जी, अब मॉडुलस फंक्शन आ ही गया है तो बेटा सुनना तो पड़ेगा आप लोगों को। क्या सुनना है, मोटी सी बात है, मैं रब कर दूँगा, मेरे साथ रहिए। मान लीजिए आपको डायग्राम बनाना है मॉड एक्स का, आपको ग्राफ बनाना है एक्स माइनस वन का, आपको ग्राफ बनाना है एक्स माइनस टू का, आपको ग्राफ बनाना है एक्स माइनस थ्री का, एंड सो ऑन। माइनस की जगह प्लस वन भी हो सकता है, यानी एक्स प्लस वन का ग्राफ बनाना है मॉडल, एक्स प्लस टू का ग्राफ बनाना है, सब आराम से सिमेट्रिकली बन जाएँगे। बहुत ध्यान से सुनिएगा ऑल ऑफ यू। देखो बेटा, मॉड में एक्स माइनस अल्फा, मॉड में एक्स माइनस अल्फा यानी उसका सेंटर अल्फा होना चाहिए, जो वी बनेगा वो अल्फा बनेगा ऐसे, जैसे अभी जीरो पे बनाया था। आइए आप हमारे साथ, ये सब बेसिक्स, ये सब चीज़ें सदा हमेशा काम आती हैं बच्चों को। आ जाओ बेटा, सबसे पहले, सबसे पहले मॉड एक्स का ग्राफ बनेगा, सेंटर जीरो। हाँ जी, this is the graph of mod x. इसके बाद नहीं, मॉड एक्स के ग्राफ के बाद मॉड एक्स माइनस वन का ग्राफ बनेगा। मैंने मॉड एक्स का ग्राफ बनाया ऑरेंज से, आप देख पा रहे हैं। अब इसका दूसरे वाले का ग्राफ बनेगा ब्लू से, मॉड एक्स माइनस वन का। सेंटर कितना है बेटा? वन। तो इसका पैरेलल इधर बस बना दीजिए, ठीक है। This is mod x minus one. Next mod x minus two, centre two ले लो, इसी का पैरेलल चलाओ, ठीक है ना बेटा, समझ रहे हैं? एंड सो ऑन। वेट, अब जरा नेगेटिव साइड पे भी आ जाते हैं, बहुत हो गया पॉजिटिव साइड का खेल। आ जाओ बेटा, मॉड एक्स प्लस वन, इसका सेंटर क्या है बेटा? माइनस वन, तो माइनस वन पे वी बनेगा, इसका पैरेलल यस चल जाएगा। X plus two, yes, minus two पे आपका सेंटर बनेगा, ठीक है ना। हाँ जी, परफेक्ट। तो बेटा ये ग्राफ समझ में आ रहा है आपको? वी शेप सेंटर कहाँ का बनेगा? बहुत ज़्यादा कलरफुल ग्राफ हो गया है, but you can make it, और आपको अच्छा भी लग रहा होगा। तो यहाँ से आप सबको नोटिस करना चाहिए, एक बार आपके पास मॉडुलस एक्स का ग्राफ है तो आप सारे ग्राफ्स बड़े आराम से सोच समझ के बना सकते हैं, बस सेंटर का ध्यान रखें, ठीक है जी। अब मैं आगे बढ़ूँ उससे पहले ऑल ऑफ यू बेटा, जब आपने ट्वेल्थ क्लास में मैथमेटिक्स अच्छे से पढ़ा है तो ये बात भी आपको क्लियर होगी, अगर आर स्क्वायर में कोई ग्राफ बनाया जाता है स्मूथ ग्राफ, तो आपको सब जगह टेंजेंट, इधर उधर सब जगह टेंजेंट मिल जाएँगे। लेकिन अगर ग्राफ स्मूथ नहीं होता, यानी उसमें शार्प एज वी वी बन रहा है कहीं वी, तो ज़रा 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 सुनो बेटा, भाई इतनी अच्छी अच्छा टॉपिक आपने शुरू करवा दिया है तो जाएँगे तो नहीं। अगर ग्राफ इस तरह स्मूथ है तो बेटा सब जगह आपको टेंजेंट मिल जाएगी, इधर मिल जाएगी, इधर मिल जाएगी, सब जगह मिल जाएगी। लेकिन अगर ग्राफ स्मूथ ना होकर के ऐसे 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 फिर ऐसे फिर ऐसे हो गया, तो आप सबको आप सबको पता लग रहा होगा कि एक तो इस पॉइंट पे प्रॉब्लम दिख रही है, एक यहाँ प्रॉब्लम दिख रही है, शायद यहाँ भी प्रॉब्लम आ जाए। तो जिस भी ग्राफ में जिस पॉइंट पे शार्प आ जाता है वहाँ फंक्शन डिफरेंशिएबल नहीं हो पाएगा, क्योंकि, क्योंकि इधर देखेंगे तो लेफ्ट साइड से जो टेंजेंट आ रहा है, राइट साइड से जो आ रहा है, एक जगह जाके कोइंसाइड कर जाएगा। यहाँ देखेंगे तो लेफ्ट वाला टेंजेंट राइट वाला जब ऐसे ऐसे करके लेके आएँगे तो यूनिक नहीं हो पाएगा, यू नो क्या कह रहा हूँ मैं। तो यहाँ नॉन डिफरेंशिएबिलिटी का पॉइंट आ रहा है। बेटा इसको ज़रा गिवन ग्राफ से रिलेट करिए ना, आपको भी अच्छा लगेगा। यस, इतनी मोटी सी बात है, सब करते हैं, अगर थोड़ा अच्छे से ऑब्जर्व कर लें तो बहुत ठीक रहेगा।
मेरे बेटा मॉड एक्स का जीरो मतलब मॉड एक्स का वी शेप, वी जो है शार्प है जो जीरो पे बन रहा है, तो ये जीरो पे डिफरेंशिएबल नहीं होगा। ये जो ब्लू में बनाया मैंने मॉड एक्स माइनस वन, वो वन पे डिफरेंशिएबल नहीं होगा। ये mod x minus two, two पे डिफरेंशिएबल नहीं होगा। बहुत बढ़िया चीज़ निकल गई ये तो, कमाल है भाई। अरे पढ़ना है तो ऐसे पढ़ना है यार। तो यहाँ से ऑब्जर्वेशन आता है मेरे बेटा कि मॉड में एक्स माइनस है अगर मैंने लिख दिया तो this is not differentiable, not differentiable at x equal to a. I hope this is clear to all of you. समझ में आ गया आप लोगों को, ध्यान रखिएगा इसका। ये बहुत अच्छी बात हो गई है, बहुत अच्छी चीज़ हो गई है। ठीक है जी, पढ़ना है ऐसे पढ़िए। अब आइए, मैं बात कर रहा था मॉडुलस फंक्शन एंड एप्लीकेशन की। एक ग्राफ क्या बना, बस ग्राफ ही ग्राफ्स हो गए भाई क्लास। नेक्स्ट, पहला ऑब्जर्वेशन हो गया मेरे बेटा। अब इसी पे बेस दूसरे इमीडिएट ऑब्जर्वेशन। यस, मॉडुलस में मेरे बेटा a plus b is less than equal to mod a plus mod b. Modulus में ए माइनस बी भी लेस देन इक्वल टू होता है mod a plus mod b से। थर्ड, मॉडुलस में product a b is equal to mod a mod b. Modulus में क्वोशेंट ये इक्वल होता है मॉड ए मॉड बी। अब दो बढ़िया बढ़िया बातें सुनिए। हाँ जी, प्लस वाला तो सबको पता है सर, माइनस यहाँ है तो क्या यहाँ माइनस नहीं आएगा? बिल्कुल भी नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा सर, बताइए ज़रा। देखिए बेटा, मेरे पास है मॉड में ए माइनस बी, मैं इसको लिख सकता हूँ मॉड में ए प्लस माइनस बी, ठीक है मेरे बेटा, which is further less than equal to mod a plus mod में माइनस बी। ये लो, ये तो यही बन गया। तो आपके क्वेश्चन का आंसर सामने, whether here plus is there और माइनस इज देयर, उधर जाके वो प्लस में ही आएगा आंसर। ठीक है जी। अब अगर बच्चा कहता है नहीं सर मेरे को दोनों तरफ माइनस चाहिए, मुझे दोनों तरफ माइनस चाहिए, तो क्या करना पड़ेगा बेटा? अगर आपको ज़बरदस्ती दोनों तरफ माइनस चाहिए तो उसके लिए मैं यहाँ कुछ रिजल्ट्स लिख रहा हूँ, मेरे साथ रहिए। Modulus of modulus of a minus modulus of b is sorry is less than equal to mod में ए माइनस बी। ध्यान रखिएगा, ये चीज़ ध्यान रखना, दोनों तरफ अगर आपको माइनस चाहिए तो। ओके, ये सब करने के बाद, इतना सब कुछ करने के बाद, अब सुनो बेटा, बहुत ध्यान से सुनो, ये वाले चीज, ये वाले चीज़ तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जी। इनइक्वालिटीज यूजिंग मॉडुलस, अगर आपने उन पे कमांड कर लिया तो जगह जगह काम आएगा। Realanalysis में तो है ही, अलजेब्रा में, लीनियर अलजेब्रा में और डिफरेंशियल इक्वेशन में, न्यूमेरिकल एनालिसिस में, वह कहाँ कहाँ नहीं काम आएगा बेटा आप लोगों को, सब जगह। कॉम्प्लेक्स एनालिसिस में बहुत काम आता है और इसमें प्रोबेबिलिटी एंड स्टैट्स में जगह जगह पीडीएफ सीडीएफ में काम आता रहता है। तो ये ज़रा देखिए, mod a less than equal to k का क्या मतलब है मेरे बेटा? दिस मीन्स जो ए है, ए वो लाई करेगा किसके बीच में मेरे बेटा? माइनस के एंड के। कोई भी बच्चा आप ही में से बेटा यहाँ प्रैक्टिकल वैल्यूज़ लेके ऑब्जर्व कर सकता है कि सच में ये आएगा भी या नहीं आएगा। आप ज़रा देख लेते हैं, बच्चों की तरह एग्जाम्पल ले लेते हैं। अगर आपके सामने लिखा है mod x less than equal to one, देखते हैं। हाँ जी, ऐसी बच्चों की तरह x की कौन कौन सी वैल्यूज़ के लिए, सही सुना आपने, x की किन वैल्यूज़ के लिए ये सेटिस्फाई हो रहा है। X इक्वल टू हाफ के लिए हो रहा है जी, x इक्वल टू वन के लिए बिल्कुल हो रहा है, x equal to minus one by three के लिए हो रहा है, x इक्वल टू ज़ीरो के लिए भी हो रहा है, but x equal to two, x equal to minus two, x equal to one point one, I think you can see, you can see, you can see, ये होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, ये भी होगा, लेकिन इसमें से कुछ भी नहीं होगा। क्लियर हो गया? तो जो पोर्शन आएगा बेटा वो यही पोर्शन आएगा। Yes, x lie between minus one and one. कोई भी बच्चा प्रैक्टिकली ऐसे ऑब्जर्व कर सकता है। फिर भी जो चीज़ पहले बताई गई थी उसका प्रूफ है। अब देखो आगे, हाँ जी आओ मेरे बेटा। तो ये इस इनइक्वालिटी पे बेस दो तीन चीज़ें मैं करा देता हूँ, क्योंकि आज आप लोगों को इंटरवल्स इतने बेहतरीन तरीके से आपने पढ़ लिया, बहुत अच्छे तरीके से पढ़ लिया, तो इससे बच नहीं सकते बेटा। इसको इंटरवल्स में मिक्स करके आपके सामने प्रेजेंट किया जा रहा है। अब तैयार हो जाइए। Yes, solve for x if mod में x minus one is less than equal to. Solution देखेंगे, बड़ा प्यारा बड़ा शानदार आपको और हमारा सॉल्यूशन होने वाला है, बहुत आराम से आपका काम हो जाएगा। देखो mod x minus one less than equal to two, this implies minus two less than equal to x minus one less than equal to plus two मेरे बेटा। हाँ जी, this implies minus two plus one less than equal to x less than equal to two plus one मेरे बेटा, which implies minus one less than equal to x less than equal to three मेरे बेटा। अरे x किस किस के बीच में लाई कर रहा है? माइनस वन से थ्री के बीच में, और क्लोज्ड है यानी क्लोज इंटरवल में लाई कर रहा है। क्लियर हो गया मेरे बेटा? बिना इंटरवल पढ़े तो आपका काम नहीं होता। आप देखिए आगे, इसी से रिलेटेड दूसरी चीज़, मान लीजिए आपको ये सॉल्व करना हो, मान लीजिए ये सॉल्व करना होता, दोनों में एक तो इनइक्वालिटी का फर्क है, यहाँ इनइक्वालिटी अनस्ट्रिक्ट थी, यहाँ यहाँ इनइक्वालिटी स्ट्रिक्ट है। हाँ जी कर लेते हैं इसको। That is minus one less than x minus two less than plus one, that is minus one plus two less than x less than one plus two, that is one less than x less than three, that is x किस में बिलोंग करेगा मेरे बेटा? ओपन इंटरवल वन थ्री। सबको क्लियर हो गया? इतनी बढ़िया चीज़ समझ में आ गई। अब इससे आगे बढ़ते हैं। मैं नहीं जाने वाला बेटा, मैं बरसों से पढ़ा रहा हूँ, मैं आपको नहीं छोड़ूँगा ऐसे। प्रॉब्लम नंबर थ्री, मान लीजिए ये सॉल्व करना है। अब इसमें है चक्कर, ऑल ऑफ यू, इसमें है चक्कर। इसमें क्या चक्कर है? अभी अभी आपने ये देखा कि भाई mod x less than equal to k का मतलब होता है एक्स लाई करेगा इसके बीच में, माइनस के से के। बेटा वहाँ आप लोगों ने ऑब्जर्व किया, क्या ऑब्जर्व किया? ये ऑब्जर्व किया कि ये कांस्टेंट होना चाहिए, ठीक है। दोनों में से एक तरफ तो आपके पास, आपके पास कांस्टेंट होना चाहिए, या तो उधर भी वेरिएबल एक्स बैठा है, इधर भी वेरिएबल एक्स बैठा है। अब करेंगे क्या बेटा, इस सिचुएशन में क्या करना है ध्यान से देखिए, बच्चों को तो बताना ही पड़ता है, ध्यान से सुनना पहले, मैं दो तीन रिव्यूज दे रहा हूँ आपको। Suppose, suppose p is any real number, okay, so will there be any difference between p and mod p? Will there be any difference between p square and mod p square? Sir क्या क्वेश्चन पूछ रहे हैं? मैं ये पूछ रहा हूँ बेटा कि एलिमेंट में और उसके मॉड में कोई फर्क होता ही नहीं होता रियल नंबर में, या एलिमेंट के स्क्वायर में उसके मॉड के स्क्वायर में कोई डिफरेंस होता ही नहीं होता। देख लेते हैं प्रैक्टिकली। सुनिए, मान लीजिए थोड़ी देर के लिए p को आपने लिया माइनस फाइव, अगर p को माइनस फाइव लिया तो ये माइनस फाइव है और ये प्लस फाइव है, तो बेटा ये तो इक्वल नहीं है। लेकिन अगर आपने p को माइनस फाइव भी लिया होगा तो ये माइनस फाइव का स्क्वायर यानी ट्वेंटी फाइव हो गया और ये भी ट्वेंटी फाइव हो गया। यहाँ से बहुत बड़ी ऑब्जर्वेशन आई आप लोगों के लिए कि भले ही ऑल ऑफ यू, भले ही कोई भी रियल नंबर x के लिए x और मॉड x में डिफरेंस होता रहे, एक्स स्क्वायर और मॉड एक्स स्क्वायर में कोई डिफरेंस नहीं होता as long as x is a real number. Clear हो गया? एक्स स्क्वायर लिखिए या मॉड एक्स स्क्वायर लिखिए, कोई फर्क नहीं होता। अब आपको पता लग रहा है यहाँ स्क्वायर लिखेंगे या तो स्क्वायर लिखेंगे, वहाँ क्या करेंगे, फंस गए ना। रुको तो सही, आप स्क्वायर लिख भी सकते हैं या नहीं भी लिख सकते, वो तो देख लीजिए पहले। पहली ऑब्जर्वेशन क्या थी? For any real number p there is no difference between p square and mod p square. Secondly, आप बच्चे स्क्वायर करने के लिए तड़प रहे हैं, अरे पहले देखो तो सही बेटा, स्क्वायर कर भी सकते हैं हम या नहीं कर सकते। मतलब, मतलब कि ये बेटा minus three less than equal to zero, करिए स्क्वायर, करिए स्क्वायर, हो गया स्क्वायर। हाँ, फिर अगर पी क्यू से लेस है, आप चला रहे हैं हथौड़ा कि sir P square Q square से लेस होगा, कहाँ हो रहा है लेस? बिल्कुल भी लेस नहीं हो रहा। समझ में आई बात? तो गलत फहमी का शिकार नहीं हो, बिल्कुल भी नहीं हो। और देखो, करिए जरा स्क्वायर, बताइए क्या आएगा। माइनस फाइव दो से कम है, जब स्क्वायर करेंगे तो सारा गड़बड़ा जाएगा इनइक्वालिटी। यस, एक आपको अगर शक्ति मिली है तो उसका दुरुपयोग नहीं करना है बेटा। स्क्वायर कर रहे हैं या स्क्वायर करना चाह रहे हैं, मैं फिर कह रहा हूँ पहले देखो तो सही स्क्वायर कर भी सकते हैं या नहीं कर सकते। यहाँ तो आपको दिखाई दिया कि नहीं कर सकते, फिर वहाँ कैसे करेंगे? हाँ जी, उसके लिए एक छोटा सा रिव्यू दोबारा दिया जाता है, वो ये रिव्यू ये है।
देखो मेरे बेटा, a less than equal to b, a square less than equal to b square, या फिर root a less than equal to root b, ये सब चीज़ें इक्विवेलेंट हैं as long as a is non negative and b is non negative. Thank you very much. तो जब कभी भी आपके सामने नॉन नेगेटिव टर्म्स हो, नॉन नेगेटिव नंबर्स हो, दोनों तरफ स्क्वायर कीजिए, दोनों तरफ स्क्वायर रूट कीजिए, जो करना है कीजिए, सब चल जाएगा, लेकिन नॉन नेगेटिव नंबर्स होने चाहिए। क्लियर हो गया? अभी जो मैंने एग्जांपल्स लिए थे, एक को मैं पॉजिटिव ले रहा था, दूसरे को नेगेटिव ले रहा। I was comparing minus three with zero, I was comparing minus five with two, याद है ना? एक को पॉजिटिव लिया था, एक को नेगेटिव लिया था। तो यहाँ आप देख सकते हैं बेटा, हाँ जी, मैं काम की चीज़ लिख रहा हूँ। मैंने आपको दो चीज़ें बताई, मैंने आपको आप सबको दो चीज़ें बताई हैं, number one and number two. First is this, सबसे पहली चीज़, अगर p कोई रियल नंबर है मेरे बेटा, तो दिस इम्प्लाइज जितना p का स्क्वायर होगा उतना ही मॉड p का स्क्वायर होगा। रिव्यू नंबर टू, a और b दोनों नॉन नेगेटिव अगर हैं, then a is less than equal to b if and only a square is less than equal to b square. ध्यान रखिएगा। अब यही चीज़ यहाँ लगाते हैं, यही चीज़ आप और हम प्रेजेंट क्वेश्चन में लगाते हैं। इसको सॉल्व करना है, इसको सॉल्व करना है तो स्क्वायर ले लीजिए मेरे बेटा, x माइनस वन का square less than equal to mod x का स्क्वायर। अभी अभी जो समझाया था वो लॉजिक लगाओ, मॉड का स्क्वायर यानी नंबर का स्क्वायर, मॉड का स्क्वायर यानी नंबर का, ये क्या होता है, x square plus one minus two x less than equal x square से x square cancel, so one minus two x less than equal zero मेरे बेटा, that is one less than equal to x मेरे बेटा। टू से डिवाइड मल्टीप्लाई कर दीजिए, जो भी जो भी कर रहे हैं, one by two less than equal x. अब इसको डायग्रामेटिकली प्रेजेंट किया जाएगा आपके सामने। हाँ जी, x जो है greater than equal to one by two है मेरे बेटा। डायग्राम देखिए, समझ तो गए आप, यू नो किस तरफ की चीज़ आ रही है आपके पास। सो दैट मीन्स x किस इंटरवल में बिलोंग करेगा मेरे बेटा, वन बाय टू क्लोज होगा definitely, one by two included. I hope this is very very clear to all of you. Clear हो गया? अच्छा क्वेश्चन था, समझ में आ गया, बहुत सारी चीज़ें कर ली आपने। एक आखिरी चीज़ देख लो, जो किया अब तक वो तो ठीक है, ज़रा ये बताइए इसमें क्या करेंगे। हाँ जी, मान लीजिए ये कर लेते हैं, मान लीजिए आपके पास है मॉड में x minus one greater than three, अब तो फंस गए भाई। हमने तो ये पढ़ा है, ये चीज़ पढ़ी है हमने कि x लाई करेगा माइनस के और के के बीच में, ये थोड़ा ना पढ़ा है कि मॉड x ग्रेटर देन के होगा तो क्या करेंगे। हाँ जी, इसकी जगह ये सॉल्व करो, मतलब कॉम्प्लीमेंट सॉल्व करो। यस भाई, जो आपके पास टूल्स हैं उन्हीं का तो यूज़ किया जाएगा। तो इसकी जगह मैं कुछ लिख रहा हूँ, We shall first solve. क्या सॉल्व करेंगे मेरे बेटा? इसका complement, and rest you can do. आपको होमवर्क दूं उससे बढ़िया मैं ही कर दूं, आपका टाइम बच जाएगा। That is minus three less than equal to x minus one less than equal to three, that is minus three plus one is minus two less than equal to x less than equal to four. Check कर सकते हैं। दैट इज एक्स बिलोंग करेगा माइनस टू फोर में। हाँ जी, यही आंसर है? नहीं, this is not answer, this is not answer. इसका कॉम्प्लीमेंट आंसर आएगा बेटा, गलत फहमी के शिकार नहीं होना है आपको। ये जो आंसर है ये इसका आंसर है, तो ऊपर वाले का आंसर क्या होगा? इसका कॉम्प्लीमेंट लेना पड़ेगा। बनाते हैं अभी बेटा, ये माइनस दो हो गया, ये चार हो गया, ये इन्फिनिटी हो गया, ये माइनस इन्फिनिटी हो गया। अब इसमें से आप लोगों को ये पोर्शन हटा देना है, इसको छोड़ के बात करनी है। तो माइनस दो चार का कॉम्प्लीमेंट क्या आएगा? माइनस इन्फिनिटी से यहाँ और यहाँ से इन्फिनिटी का यूनियन। तो ऊपर वाले का आंसर मैं लिख रहा हूँ, जरा मैं साथ रहिए। ओके, हम्म, सो इसका आंसर है ये वाला यूनियन, ये वाला सेट यूनियन ये वाला सेट, माइनस इन्फिनिटी से two united with four infinity. अब देखो मेरे बेटा, जब इसमें माइनस टू, अच्छा माइनस टू है, ऑल ऑफ यू बेटा, जब इसमें माइनस टू इंक्लूडेड है तो इसके कॉम्प्लीमेंट में नहीं होगा, यानी यहाँ ओपन आएगा। जब इसमें फोर इंक्लूडेड है तो इसके कॉम्प्लीमेंट में नहीं होगा, यानी यहाँ ओपन आएगा। I hope this is very very clear to all of you. I hope ये सारी बातें आपको समझ में आ गई होंगी। आज का लेक्चर काफ़ी बेसिक था, कुछ अच्छी चीज़ें भी कर ली हमने, जैसे इंटरवल्स के बारे में काफ़ी कुछ बोल दिया गया है जो यूजुअली बच्चे नहीं सुनते हैं। ऐसे ही मॉडुलस फंक्शन के लिए मैंने काफ़ी सारे ग्राफ्स भी बताए थे और ये, ये जो चीज़ें सॉल्व करने के लिए बताई थी ये भी। चलिए जल्दी ही नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। थैंक यू वेरी मच बेटा, थैंक यू।